राजस्थान में नौतपा से पहले ही शदीद गर्मी देखी जा रही है। हालांकि कुछ जगहों पर बेमौसम बारिश से लोगों को थोड़ी राहत जरूर मिली है, लेकिन ये राहत ज्यादा वक्त के लिए नहीं है, क्योंकि चौबीस मई से नौतपा शुरू हो जाएगा और नौतपा के दौरान सूरज और पृथ्वी के बीच की दूरी काफी कम हो जाएगी। इस वजह से सूरज की तपिश काफी ज्यादा महसूस होगी। राजस्थान में पारा 44 से 46 डिग्री है। ऐसे में गर्मी से बचाव के लिए घरों में कूलर, एसी और ठंडी चीजों का खान पान शुरू हो चुका है। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं the Nagari news. गर्मी हो और आइसक्रीम खाने का मन ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। गर्मी में आइसक्रीम हम सभी को बहुत पसंद होती है, लेकिन यह कभी देखा है भालू को आइसक्रीम खाते हुए या लॉयन और टाइगर के लिए कूलर लगे हो और वो ग्लूकोज मिला हुआ पानी पी रहे हो, या फिर हिरन और सांबर तरबूज खा रहे हो और उनके आसपास जमकर पानी के फुहारे चल रहे हो। भले ही कहने में यह अजीब लगे, लेकिन राजस्थान की राजधानी जयपुर में ये नजारा देखने को मिल रहा है, क्योंकि बढ़ती गर्मी और धूप से इंसानों के साथ ही जानवरों का भी हाल बेहाल हो रहा है। बेजुबान जानवरों को कितनी गर्मी लग रही है, इसका अंदाजा लगाना मुमकिन नहीं है। गर्मी के असर को जानवरों के लिए कम करने के लिए जयपुर के जू और Nahargarh Biological Park में वन्य जीव को गर्मी से बचाने के लिए खास इंतजाम किए गए हैं। यहाँ वन्य जीवों की डाइट में बदलाव किया गया है। शाकाहारी वन्य जीवों को ककड़ी, खीरा, तरबूज दिया जा रहा है। भालू को सत्तू दिया जा रहा है जो कि ठंडक देता है। इसके साथ ही भालू को फ्रूट आइसक्रीम भी दी जा रही है। वन्य जीवों को समय पर डाइट दी जा रही है। लगातार वन्य जीवों की सेहत का ख्याल रखा जा रहा है। जरूरत पड़ने पर जरूरी दवाएं भी दी जा रही है। वहीं वन्य जीवों को पानी में घोलकर ग्लूकोज भी पिलाया जा रहा है, जिससे शरीर में ठंडक बनी रहे और उन्हें डिहाइड्रेशन ना हो। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari news. शुक्रिया।